संगों का इत्यास संग की आवशक्ता संग कैसे काम करता है संग कैसे खत्म होता है और आज कल के जो संग्ठन है उन में और संग में क्या अंतर है और हम को संग में जाना चाहिए या संग्ठन में जाना चाहिए या दोनों में जाना चाहिए या दौनों मैंसे किसी में नहीं जाना चाहिए ये प्रशन आपके सामने जितने भी समर्शंग के स्पोक हैं उनके सामने ये लगातार आएंगे और लगातार लगातार आपको इनके सभी लोगों को जवाब देने पड़ेंगे आपको सारे जवाब पता होने चाहिए समर्शंग के इत्यास के वारे में और समर्शंग के वर्तमान के वारे में सारी जानकारी होनी चाहिए भविस्य का तक कोई अतापता किसी को होता नहीं इसलिए भविस्य की बात करनी तो बेकार की बात है तो उससे बड़ा मूर्ख कोई व्यक्ति हो नहीं सकता या जो भविस्य की बात सुने उससे बड़ा मूर्ख नहीं हो सकता कोई इसलिए बुद्ध जैसे व्यक्ति वर्तमान में जीते थे और वर्तमान की बात ही बताते थे और वर्तमान में ही सारे काम करते थे जो संग है, संग का मतलब होता है सैंग, यानि कि निज के अंग, एक जैसी वस्तू का इखटा होना एक जैसे प्रकार एक जैसे सभाव एक जैसी वस्तू या चीज या जीव या पेड़ पंतू या कोई भी चीज जैसी है जो एक साथ इखटी होती है उसको कहते हैं कि ये संग बन गया जैसे कहते हैं कि ये भिक्व का संग है ये देश का संग है ये समुच्चे या संग करके बुला जाता है कि ये संग है पानी का संग है या ये हवा का संग है और जब भी कोई चीज एक साथ इखटी होती है तो वो अपनी ताकत बना लेती है इसका उधारन हमें ज्यादा दूड देने की जरूत नहीं है एक प्राकरतिक उधारन सबसे तगड़ा है और प्राकरतिक उधारन ये है कि गलेक्सी के अंदर जो हमारा जिसको आकास गंगा बोलते हैं उसके अंदर जो सेंटर है उस सेंटर के चारो तरफ सारे के सारे जितने सूरे हैं जितने भी सूरज हैं जितने भी तारे हैं वो सारे के सारे उसके बंधे हुए होते हैं और उसकी तरफ खिचे हुए होते हैं और ऐसे बहुत सारे सौर मंडल है उसमें एक हमारा सौर मंडल है जिसका एक सूरज है और उस सूरज के चारो तरफ सारे ग्रहे घूमते वो उससे बंधिर रहते हैं क्योंकि वो बहुत बड़ा है बहुत इखटा है बहुत सगन है और जो हमारी प्रत्वी है उस प्रत्वी का भार इतना ज्यादा है और वो इखटा है एक साथ उसका जितना मेट्रियल है जितना उसका तत्व है वो सब एक साथ इखटा होने से उसक अंदर एक बल आ गया जिसको बोलते हैं गुरुत्व आकशन बल यानि जो प्रत्वी है वो अपनी तरफ आकरशित करके सब चीज को खिच लेती है यह उसके अंदर शक्ती आ गई उसके इखटे होने से इसलिए दुनिया में कोई भी चीज प्रत्वी पर कोई भी चीज जो ग धरती है जो हमारी धरा है जिसको हम धरती माता बोलते हैं उससे समझ सकते हैं कि वो मट्रियल जो उसके अंदर जितना भी तत्व है वो एक खटा रहता है तो उसके अंदर एक ताकत आ जाती है वैसे ही ताकत जब हवा एक साथ एक खटी होती है तो वो चक्रवात बना देती तुफान बना देती है और अच्छ पेडर पौदो को खाड़कर ले जाती अच्छ ची बीटिंगों को वह तहस्नेश कर देती है, वैसे ही जब पानी खटा होता है तो वो समुदर बना देता है और जब उसमें जलजला आता है तो वह अच्छ अच्छ도 बीट को वैसे ही जब आग इखटी हो जाती है तो वो देवाग नहीं बन जाती है जंगल की आग बन जाती है और वो अच्छ अच्छ जंगलों को तभा कर देती है वैसे ही जो रेत के धेर हैं जब इखटे हो जाते हैं तो रेकिस्तान की रचना कर देते हैं वैसे ही जब कहीं पे जुन्ड या जाल कहीं पे इखटे हो जाते हैं तो वो जंगल का रूप बना देते हैं और वैसे ही जो जानवर हैं, जो जानवर जहां इखटे होते हैं, वो जानवरों का संग, जानवरों का जुन्ड या जानवरों का कुनवा या जानवरों का ग्रोपूरक बुरा बना देते हैं, यानि वो संग में रुपांत्रित हो जाते हैं, अधिकतर जितने भी जीब हैं य का मिलके संग बन जाए और दोनों मिलके काम करें ऐसा नहीं होता जीव भी एक ही तरह के खटे होते हैं दूसरे प्रकार के जीव निशेद होते हैं संग के अंदर वो इसको अपने संग में लेते भी नहीं है वैसे ही पक्ती से सीखें पक्ती का मतलब है प्रकर्ती पक्ती का मतलब होता है जो पकाता है उसको पक्ती बोलते हैं और जो प्राकर्तिक है उसको बोलते हैं पक्तिक यानि कि जो पका हुआ है उसको प्राकर्तिक बोलते हैं तो ये पक्ती और जो प्राकर्तिक है जो पकाती है सब चीजों को आगे बढ़ाती है वो प्रक्रती ने सभी चीजों को सुरक्षा के लिए संग का एक फार्मला दिया है और संग में वो सुरक्षित रहते हैं जो जानवर जो जाल जो पेड़ जो चीजें संग में नहीं होती वो धीरे धीरे समाप हो जाती है और जो संग में रह जितने भी संग हैं उनका एक ही उद्दे से होता है सुरक्षा, विकास और सुख और ये तीनों चीज वो सिर्फ अपने जो संग में लोग होते हैं या संग में जानवर होते हैं या संग में वस्तू होती हैं या संग में पेड़ पौधे होते हैं उनी के लिए करते हैं यानि क संग का जो उद्देश से है वो बड़ा इसपश्ट है संग का उद्देश से है कि संग हम ऐसा सुरक्षा के लिए विकास के लिए और सुख के लिए काम करता है सुरक्षा उसे अपनी जान की चाहिए वो जिंदा रह सके और जो उसको विकास के लिए उसको खाना चाहिए उसक विकास तरकी होता रहे है और मनुस्य के मामले में तो इसका मांसिक विकास भी साथ जूड़ता है और सुक उसको हर प्रिकार्ट की जो सुख सुविदा है वो मिले चाए वो पेड़पोदे हों चाए वो वस्तु है चाए सा सुख की तलास में रहते हैं और संग इन तीनों चीजों को महिया कराता है इन तीनों चीजों को अबिलेबल कराता है इन तीनों चीजों को देता है इसलिए दुनिया में जितनी भी लोग संग में रहते हैं या संग बनाते हैं वो अपने संग से यह उम्मीद करते हैं कि उन लोगों का विकास और हमारे लोगों की सुरक्षा ये हमारा उद्देश है और ये हमको चाहिए जिने लोगों के पास संग नहीं होता वो लोग सुरक्षत नहीं होते उनका विकास नहीं होता और उन्हें सुख प्राप्त नहीं होता वो दुख में बदल जाता है और उनका वि पूले लंगड़े हो जाते हैं अपईज हो जाते हैं कमजोर हो जाते हैं इसलिए रहे संग का अधिश से सब्सक्राइब सारे प्राणियों का पक्ति ने संग का उद्दे से बना कर हमको दिया है तो संग होता क्या है कोई व्यक्ति आप से पूछे कि वाट इस संग क्या है तो क्या आप बोलेंगे संग हमेशा नियमों का बंडल होता है नियमों का गुच्छा होता है नियमों की थैली होती है नियमो की कडोरी होती है नियमों की पोटली होती है जैसे पुराने समय में जो हमारा संग था जो प्रकती से पक्ती से हमने सीखा उसके जो नियम हुआ करते थे वो नियम हमने पक्ती से प्रकती से नेचर से सीखे और वो नियम उस समय तक चुकि हमारा भासा ग्यान नहीं था हम बोल पाते थे पर हम उनको प्रैक्टिस में लाते थे अभ्यास में लाते थे जब हम बानर थे जब हम बंदर थे समू में रहते थे और हमारा बाकाइदा पूरा सिस्टम होता था कैसे हमें जाना है किसको हमें देखना है क्या खाना है क्या पीना है कैसे बच्चे पालने है सा आ गई, सब्द आ गई, हमने सब्द बनाने शुरू कर दिये, हमने सब्द बोलने शुरू कर दिये, तो फिर ये मौखिक रूप से चलने लगे, और मौखिक रूप से हम एक दूसरे को इन संग के नियमों को आदान प्रदान करने लगे, इस संग के नियमों का मौखिक चलन देने के लिए उसको आप कह सकते हैं कि टीचरों का संग यानि टीचर्स का संग गुरुओं का संग जो सिक्षा देते हैं उनका संग वहाँ बना जिसको हम बोला करते हैं कि यह पढ़ाने वाले लोग का संग है उसके नियम ज्यादा इस्टिक्ट थे ज्यादा खतरनाक नियम ज़ादा सक्त नियम थे क्योंकि उनको सब लोगों के लिए मिसाल बनना होता था इसलिए उनके नियम सक्त रखे और और साम लेरियों का जिसमें ट्रेनिंग लोग डड़्गिया और ते महिलाएं आती थी वह संग के नियम, सारे मौकिक चलते थे, उनके प्रक्टिस होते थे, उसके बाद में जब लिपी बन गई तो लिख्थ में भी आ गए, और दुनिया के पहले नियम संग के, भिकु संग के, और भिकुनी संग के, वो नियम जो पुराने संब्रों के थे, उनके साथ मिक्स होके, हमको दिल ने आरब हुए और सारी दुनिया ने उन्हों नियमओं से सीख के अपने अपने संग बनाए उसके कर एकिर समुझकर सं़राट असोक ने सारे नियम पत्त्रों पे औ सिलाओं पे लिखवाए शंग बड़ा मजबूत रहा उस संग की ताकत से महա熱 16 महा熱 का महा संग बना जिसको महा भारत करके बोला गय महा भारत को महा रूप में दिये और वो आज भारत में चलते हैं और उस सम्विधान के modern नियमों को पूरी दुनिया ने adopt किया और बहुत सारे देशों ने उस सम्विधान को देख के अपने अपने सम्विधान modified किये या बनाए या बर्वी रहें आजकल तो वही नियम जो प्रक्रती से हमारे पास आये थे भारत की सबसे बड़ी पूजी और वही सम्विधान के अंदर नीत है तो वही संग चलता है क्योंकि संगों के रूप लगाता लगातार बलते गए हैं बदलते गए हैं जैसे पक्ती ने हमको दिया अलगलग पक्षियों के संग बने अलगलग जानवरों के संग बने फिर मनुस्य के संग बने फिर वो जो जन्पद है उसका संग बना भारत का भी संग है जिसको भारत गड़राज्य संग बोलते हैं भारत गड़राज्य संग ब जो सबसे बड़ा संग भारत में चलता है वो समर संग है और वम्रों ने भी अपना संग बनाया समर संग को देखकर और यहां के संग को देखकर तो संग लगाता लगाता साथ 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 चलता रहता है इतने संग की आउसकता लगबग सभी को पड़ती है जितने भी लोग हैं और अपने आपको सुरक्षत रखने के लिए अपना विकास करने के लिए और अपने सुख के लिए संग लगाता लगाता लोगों के साथ रहते हैं तो वहां से संग की जो यात्रा चली वो नियमों के बंडल पे आधारित होके चली यानि कि अगर आप संग में नियम मानते हैं अगर आप संग्तुराज संग में नियम मानते हैं अगर आप भारत गर्राजे संग में नियम मानते हैं, अगर आप भिकु संग में नियम मानते हैं, तो तो वो संग है, और अगर आप नियम नहीं मानते हैं, तो फिर वो असंग है, फिर वो संग नहीं है, इसलिए जब जब नियम माने गए और कडाई से पालन किये गए, तब से जो समण संग के नियम है और जो लिखित में चल रहे भारत के सम्विधान में वो सारे के सारे नियम आज तक by the people for the people of the people है यानि लोगों के हैं लोगों के द्वारा है और लोगों के लिए हैं वही संग के नियम का होता है कि संग हमेसा नियम लोगों के साब से बनाता है तो चलना भी लोगों नहीं पड़ेगा क्योंकि लोगों के लिए हैं अगर लोग उस पर नहीं चलेंगे अपने संग के नियमा पर नहीं चलेंगे तो वो व्यवस्ता फेल हो जाती है संग की जिसके लिए संग बनता है और नियम बनाता है चाये वो देश की व्यवस्ता हो चा जो संग बनाने के बाद में अपने नियमों को इस्टिक्ट रूप से पालंग करते हैं, सक्ताई से पालंग करते हैं, उनके संग हरे भरे रहते हैं, और जो एवें बस इधा उदर की बात है करते हैं, और संग के नियमों को तोड़ने लिए तियार रहते हैं, या अपना व्यक यहाइए नियमों के बंडल को नहीं मानेंगे तो तेहसनेस और खतम हो करन है कि हमारा संग कमजोर पड़ा क्योंकि हमने संग्त के नियमों को मानना छोड़ दिया या कम कर दिया या भूल गया भूला दिया बहुत सारी बात founded शकिते हैं जिस में हम लललता चर्चा करती रहते तो समढ संग की क्यों आवस्कता पड़ी और समढ संग ऐसा क्या खास बात है कि जो हमें बचाने की गारिंटी देता है सबसे पहले तो ये देखें कि भारत में हमारी जो पुरानी स्थिति थी वो मजबूत किस्निय थी बहुत सारे विद्वान कह सकते हैं कि हम अनपढ हो गए हमारी पूजी चली गई हमारा खेट चला गया हमारी राजसाही चली गई हमारी डॉक्टर चले गए हमारे इंजीनर चले गए हमारी सेनाय खतम हो गई हमारी जमीन जाजा चली गई पर ये बात ठीक नहीं है ये सब चीज चली गई है ये बात तो ठीक है पर ये सारी चीजे गई क्यों है कोई कह सकता है कि अनपढ़ होने के कारण गई तो उससे ये पूछा जाए कि आप अनपढ़ किस कारण से हुए अनपढ़ होने की वज़े सारी चीज चली गई ठीक बात है पर अनपढ़ किस कारण से गई वो कारण नहीं समझ में आता लोग को क्यों चली गई सारे खेद खलियान क्यों चले गए सारी के सारी राजसाही राजासाही क्यों चली गई क्यों हम दाता से देने वाले से मांगने वाले और फकीर बन गए और क्यों हम टुकडों में तूट गए तो बहुत सार विद्वता को उपर रखना है इसलिए कहता है कि विद्वान नहीं है इसलिए चले गए जो पैसे वाला है धनाड़ है वो कहता है गरीब होगे पैसा चला गया इसलिए हमारी हैसी होगी क्योंकि उसको अपने पैसे का बजन ऊपर रखना है कोई कहेगा बिरोकेट के हमारी रा की हैं ये सारी बाते क्यों हुई हैं इसका एक कारण है क्योंकि जिनके संग रहते हैं जो साथ रहते हैं वो चाहे अनपड़ हो चाहे पड़ लिखे हो चाहे वो धनड़े हो चाहे वो धनड़े ना हो गरीब हो चाहे वो सेहत में अच्छे हो चाहे वो सेहत में अच्छे ना हो चाया उनके पास घर मकान अच्छे हो या घर मकान अच्छे ना हो पर जो लोग साथ रहते हैं सारी चीजें वहीं से चलती है सब चीजें उनके पास होती है वो सुखी रहते हैं वो विक्सित रहते हैं क्योंकि समू के अंदर संग के अंदर सब चीज को छीनने की सब चीज को रखने की और सब चीज को कबजा करने की पूरी ताकत होती है और जो समू बड़ा नहीं होता जो अल्प समू होता है उसकी सारी चीज़ें छिनती है बड़ा समू छोटे समू की सारी चीज़ें छीन लेता है इसलिए किसी के पड़ाई से लि करने में आ गयाती है पर सबसे जरूरी है संग होना चाहिए लोग इखटे होने चाहिए संख्या भारी होनी चाहिए इसलिए अधिकतर लोगों ने ये कहा है कि संगे सक्ति युगे-युगे यानि जोड़ जोड़ से जोड़ जोड़ के जो संग से सक्ति होती है वही सक्ति है किसी ने भी नहीं कहा कि विद्वान होने से सकती होती है किसी ने भी नहीं कहा कि आपको धराड़ होने से सकती होती है किसी ने भी नहीं कहा कि आपका सरीर अगर बलिष्ट है तो उससे सकती होती है सबने कहा है कि अगर एकटे रहते हैं तो सकती होती है किसी की विदुता किसी का सरीर किसी का पैसा उसके इंडूजल कामा सकता है किसी के ग्यान उसके इंडूजल कामा सकता है अकेले कामा सकता है पर अगर समू की बात होगी और संग की बात होगी और उसके वेलिफर की बात होगी तो एक आदमी चाहे कितना बड़ा विद्वान हो वो संग की सक्ती के लिए सहायक तो हो सकता है पर संग की सक्ती को पूरक नहीं हो सकता पूरक इसे नहीं हो सकता क्योंकि संग की सक्ती तो संग से बनती है, व्यक्ती की सक्ती व्यक्ती से बनती है तो व्यक्ति मोटिवेट कर सकता है, व्यक्ति बता सकता है, व्यक्ति बता सकता है कि पहले क्या हुआ अब क्या हुआ, पर संग जब तक इखटा नहीं होगा, सक्ति नहीं आने वाली, चाहिए वो व्यक्ति कुछ भी करता रहे, इसलिए संग की सक्ति का होना बहुत आवशक है और सबका इखटा होना बहुत आवशक है, इसलिए बार-बार जिन्वी लोगों ने कहा उन्होंने यही कहा, बच्चो इखटे रहना, साथ रहना जम मरते हुए मावा बुड़े-बुड़े होते हैं, तो इखटा होने लिए कह के जाते हैं, वो कभी यह यह नहीं कहते हैं, कि बेटा बहुत पढ़ना बहुत पैसा कमाना वो कभी यह नहीं कहते कि बेटा खुब मलाई खाके मोटे हो जाना वो कभी यह नहीं कहते कि बेटा बहुत बड़ी-बड़ी मुची मारते बनाना पूरा देश कपजा कर लेना राजा बनना शेंचा बनना वो हमेसा एक बात कहके जाते हैं कि बच्चों इखटा रहना उनको अंतिम ये बात समझ में आ जाती है कि सारी बातें प्राप्थ हो जाएंगी अगर इखटा रहेंगे तो और सारी बातें चली जाएंगी अगर तूट गे तो इसलिए मरते समय हर एक विक्ति का आखरी उपदेश होता है इखटी रह ना कितना बड़ा मेस्ज़ और संदेश देखा जाते हैं कि संग में रहे वैसे ही जब कोई देस से बहार कोई विदेशी लोग जाते हैं तो वो एक ही काम करते हैं उन् lent को प्रणत के लिए कि उसको तोड़ देते हैं क्योंकि अगर इखटे होंगे तो वह को तोड़ दे इसलिए अपने देश को मजबूत करने के लिए उन्होंने यूरोपियन संओ बनाया अपने देश को मजबूत करने के लिए उन्होंने सोवियत संग बनाया अपने देश को मजबूत करने के लिए उन्होंने संग बनाया अपने देश को मजबूत करने के लिए वो संग बनाते हैं और दूसरे के देशों को कमजोड करने के लिए उनको तोड़ते हैं ये नियम हर जिगे चलता है संग का, हर जगा चलता है, हर जगा, चाहे वो किलास है, चाहे वो दफ्तर है, चाहे वो खेती है, चाहे किसान है, चाहे कोट है, चाहे पुलिस है, चाहे वो घर है, चाहे वो होस्पिटल है, चाहे वो कहीं उपास्य का उपासक है, या कहीं पूज 6-5 वोलते हैंику buck out कहा संघत करो संघत करो संघ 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 करो और इसलिए सारे लोग संघती करते हैं के एक साथ रहें बरहने संस्ध ही भुजाते हैं उनको तोड़ते हैं कि तोडने वाले लोग पूरी लगाते हैं इसी लिये की डॉक्ट्टर उमीटकर कहते हैं कि आपको और्गनाइज होना है एकटे रहना है और इसलिए बुद्ध कहते हैं कि संग की सरण में जाना है सारे के सारे लोग यही बात कहते हैं तो हमको संग की सरण में जाना है और संग से ही हमारी गती हो सकती है इसलिए समढ संग और संग में जाना बहुत जर्वी होता ह इसलिए संग की मानता होती है तो संग को कमजोर कैसे किया जाता है संग को कमजोर करने के लिए संग के अंदर कुछ संगी बेजे जाते हैं जो लोग संग को तोड़ना चायते हैं और उन संगियों को उकसाय जाता है उनके व्यक्तिकत लालस देके उस संगों के नियमों के वुरुद जितनी चीजे हैं उसके लिए उक्साय जाता है उनको पैसा दिया जाता है उनको प्रतिष्टा दी जाती है उनको मान सम्मान दे जाता है और उके द्वारा उनको चड़ाय जाता है और संग के नियमों को कमजोर करने के लिए उनसे जानमूच के कहा जाता है कि आप संग के नियमओं पे मत चलो, ये ऐसे ठीक रही है, ये वैसे ठीक नहीं है, ये सारी दुनिया में काम चलता है, इसलिए बुद्ध जैसे व्यक्ति अपने संग को बचाने के लिए महिणे में दो बार नियम बताया करते थे, महिणे में आ जाएं जो संग को तोड़ने वाले हों और किस प्रकार के लोगों का उस सभाह में बैठना अबैद था किस प्रकार के लोग आनी सकते थे वो लिखे हुए बिने पीटक में किस प्रकार के लोग बैठें को बुद्ध को पता था कि यह तोड़क लोग हैं तोड़ने वाले हैं और वो अपना कोई साथी कमजोर होता था तो उसको morally boost करते थे कि अगर किसी से कोई संग का नियम तूट गया है तो बता दे तो संग में संग के नियम तूटने में प्राइस्टिस से लेके और संग घात के आरोप में बहार निकाले तक के सारे लोग थे और सारा नियम था और उस में बाकादा एक अदलत भी हुआ करती थी जो फैसला करती थी उसमें buting भी हुआ करती अदलत में कि बहुमस से को क्या इसको सजादी जाये क्या नहीं ये सारे नियम संग में बुद्धने बनाए जो बड़े परफेक्ट नियम रहे और सारे सारे प्रैक्टिकल रहे कोई ऐसा नहीं बनाया बुद्धने नियम के बस अपनी गंद कुटी में बैटे है और कोई मन में नियम आ गया तो बता दिया जब समस्या आई उस समस्या पर समधान हुआ बहस हुई और बहुमस्या वो नियम पास हुआ और वो नियम बन गया और नियम बदलते भी देते थे तो सारे के सारे जितने भी संग के नियम बनाए वो बड़े परफेक्ट बनाए और वो संग घात और संग को तोड़ने वालों के लिए आखिर तक साबधान रहे और उन्होंने संग को किसी भी हलत में तोड़ने नहीं दिया चाँ कुछ हो जाए उन्होंने ऐसे नियम बनाए कि संग बात तक भी चला और आज तक भी चलता है और दुनिया उन्ही के संग के नियम से सीखके संग बनाती है तो हमारा तो जर्मजात संग है समर्ण संग जर्मजात और पहले से है और बुद्धवी उस संग के, समण संग के मेंबर रहे हैं, सदस्य रहें, बाकाईदर उन्होंने सपत ली है, तो इतना पुराना संग है हमारा तो कहां से आरंब होता है, और आज यहां तक पहुंचा है, जो हमारे पास है, यह वही संग है, जो वहां से लेकर यहां तक चल र होती हैं सुरक्षा है विकास है और सुख है वो तीनों गायव हैं हमारे पास सुरक्षा नहीं है हम जगे जगे मारे जा रहे हैं जगे जगे पिट रहे हैं हमारे जो लोग हैं उनको पता नहीं है कि कैसे बचना है कैसे नहीं बचना है वो बचने की जीत और कोशिस करते हैं व वो सोचते हैं कि हो हला करने से बच जाएंगे, वो सोचते हैं कि भीड इखटी करने से बच जाएंगे, वो सोचते हैं कि किसी को ललकारने से बच जाएंगे, और ऐसी ललकार, ऐसी भीड, ऐसा हो हला, सतर साल से लगातर बढ़ता जा रहा है, चाहें वो खैरलांजी हो, और च करते हैं उल्टे सीधे वक्त वे देते हैं ऐसे भाशन देते हैं जिससे दोचा लोग उक्सा के फिर उनके साथ ऐसी घटना हो जाती है ना समझी वाला बच्चे वाला काम क्योंकि पॉलिटिक्स उसमें इन्वाल हो जाती है और लोगों को एंपी एमले बनना है तो उनको चमक के अंदर कोई पिताना नहीं होती अगर यह लगातार लगातार पिताना हो रही है और बावा साव अमेट कर अपने वॉल्म में लिखते हैं कि कहां कहां पिताना हो यह उस समय से हो रही है और लगबग तीन सो चार्व साल पहले से आरम हो ही है तो जाहिशी बात है कि हमारी स और डब्लسمेंट होता था वो कृतम हो चुका है हमारा पतन हो रहा है किसी व्यक्ति के संहू grind का या किसी देस का या देस्यति में रहने वाले लोगों का पतन हो रहा है या व्यक्ति का व्यक्ति का अगला विकांदनी आग्र जाह 1 ईगां 5auer4 पतन हो गया, अगर किसी के पास चार बड़ा घर है और उसका घर बिक्टा चोटा घर हो जाए तो पतन हो गया, अगर किसी की सेहत अच्छी है और उसका चेहरे पे चमक है और कुछ समय बाद वो सूख जाए उसको खाना ना मिले, इसका मतलब उसका पतन हो गया, अगर किसी के बोलने पे सजा हो जाए या बोलने पे बेन लग जाए या बोलने पे उसको डंडे पड़े या मार पिटे या वो घबराए तो इसका मतलब पतन हो गया उसका सुतंता उसकी आजादी चली गी अगर कोई व्यक्ति कोई काम करना चाहे और वो काम उसको ना मिले और मजबूरी म जो हेल्प की और जो खाने की जो पीने की और जो काम के अपोश्रोटी यानि के काम करने के मौके हमारे पास थे जो हमारी नौकरी थे या जो हम जहां-जहां काम करते हैं वो मौके खतम किये जा रहे हैं पढ़ाई के मौके खतम होगे नौकरी के मौके खतम होगे बोलने के मौ विकास नहीं हो रहा है, विकास ना किवल रुका है, उल्टा चल दा है, हमारा पतन आरभ हो गया, और हम जहां से चले थे, अगले तीस सान में वहां पहुंच जाएंगे, यानि कि वही गरीब फटीचर और फिर वही हलत हमारी हो जाएगी, और तीसरा सुख है, सुख देख ल विगायब हो गई, तो संग की आवसकता है, क्योंकि संग इन तीनों चीजों को दलाता है, कोई पॉलिटिकल पार्टी आपको नहीं दला सकती, खुब ट्राई किया हमने सतर साल में नहीं दला सकती, कितने वादे करे, कुछ भी करे, ये पॉलिटिकल पार्टी का काम नहीं ह तीनों चीज़ दिलाने का काम संग का होता है तो पॉलिटिकल पार्टी कुछ भी कोशिश करे नहीं दिला सकती है इसलिए संग की आवशक्ता अब जादा है क्योंकि यह तीनों चीज़ चाहिए तो लोगों ने संग के विकल्प को नहीं समझा और उसके विकल्प में उन्हों संग्ठन जब बनते हैं तो वो कभी किसे पूछते नहीं समाज से पूछते नहीं जिनके लिए बनते हैं उनसे भी नहीं पूछते अपने आप बनते हैं अच्छे भाव से बनते हैं अच्छे मन से बनते हैं पर चंदा पद पोष्ट मंच माला उसमें बीच में आ जाती है और उसकी आदत उन्हें पड़ जाती है, फोकट का पैसा मिलता है, गाड़ियों में पैटल पड़ता है, कुछ लोबी लोग अपने लालच के लिए लोगों को गाड़ी, कार, हेलिकॉप्टर, पैसा, होटल, यह सब चीज़ दिला देते हैं, कुछ लोग तो इससे आगे भी दिला देते हैं, जो नारी इस्त्री की जो सुविधाय बगरा होती हैं, वो सब आयासी की चीज़े भी दिला देते हैं, ताकि उनके चंगल में फसी रहे हैं, फिर उनको पद, पोश्ट और बंच की जो माला ऐसी आतर पड़ जाती है, कि वो उस जगे को छोड़ना नहीं चायते, फोकट में मिलती है समाज का पैसा, फोकट का पैसा, फिर वहाँ जगड़े होते हैं, फिर दूसरा संग्ठन बन जाता है, फिर तीसरा बन जाता है, संग्ठन के सारे लोग कहते हैं संग्ठित हो जाओ पर वो खुद संग्ठित नहीं होते संग्ठन के जितने भी लोग होते हैं वो एक दूसरे के खिलाफ ही खड़े होते हैं एक ही प्रकार के काम के लिए हजारों संग्ठन हैं, अगर पॉलिटिक्स है तो पॉलिटिक्स के लिए हजारों पॉलिटिकल संग्ठन हैं, अगर सोसल वर्क है तो सोसल वर्क के हजारों सोसल वर्क के संग्ठन हैं, अगर लड़कों के दलबल हैं तो हजारों प्रकार के हैं, अगर वालिंटर फोर्स के टाइप, टाइगर फोर्स के टाइप, पैंथर जैसे संग्ठर बने हैं, बी बी अफ जैसे संग्ठर बने हैं, तो सम्ता संग्ठर जैसे तो वो भी हजारों में बने हुए, वो टुक्ण में अलग अलग है, धम के संग्ठर ने तो हजारों मठ बने हैं उनका कोई लाज नहीं है और सबसे मजदार बात यह है कि वो हमको इखटा होने के लिए कहते हैं और धारन देते हैं दूसरे के संग का वो कहते हैं देखो दूसरे के संग ने ऐसा कर दिया दूसरे के संग ने वैसा लगाया पिछले duas साल से तो जितने भी संगी हैं यहां पे सब यह जानने हैं कि उनके सबनों में संग की सोच नहीं नहीं इस तो में और वेक्तिगत और डान पैसाँ की शंग को जोनकर भी नहीं जानते, तो कि संग के अंदर मैं मेरा मंच माला पद पोष्ट ये सब नहीं होता, संग के अंदर केवल संग बाद होता है, और संग बाद के लिए आपको अपना सब कुछ देना है, आपको मिलने का चांस नहीं है, जो मिलेगा सब को बरावर मिलेगा, इसलिए संग म सारे नियम open में बनते हैं संग एक खुली किताब होता है पर जो संग्टन है वो एक काली और गुप्त किताब होता है जो सुरू में रेश्टार के पास जाती है और रेश्टार के एक्ट के हैं वो होती है उसमें आज इवन प्रधान अपने आपको लोग लिखके उसको बंद क किसी को कॉप्नी देते चाए हो पौलिएगल पाटी हो चाहे हो सामाजिक संगाटन हो चाहे वह राजनित्य हो चाहे लड़को के दलवाल के हो चाहे हो सरकारी करम चारीोंगे हो चाहे हो धमст के हो सबने अपने बाइलोज में अपने आपको आजीवन, मालेक आजीवन सदसे, संस्थापक सदसे, फ़लाना ने रहना बनाकर अपनी पोश्टें, पीडी तकी उनोंने पूरी तरह से मजबूत की हुई है और यही कारण है कि संग की सोच से वो लोग घवराते हैं समण संकी उनको आउशकता नहीं है पर अगर हमें अपना उध्धार करना है अगर हमें यह तीनों चीज़ें पराप्त करनी है तो यह संग्ठन से नहीं हो सकती अगर संग्ठन से यह चीज़ें पराप्त होनी होती तो अब तक हो जाती यह open challenge है सारे संग्ठनों को, खुला दावा है कि 29 के 29 लाग संग्ठन जितने भी हैं, वो इस बात के लिए बहस करने के लिए जब चाहें, जब संग में आ सकते हैं, कि संग्ठन से कुछ प्राप्त नहीं होने वाला, संग्ठन से सिर्फ एक चीज प्राप्त हो रही है, कि हमार अधिकार लगाता लगाता घट रहे हैं, यानि अधिकारों के जाने की गती प्राप्त हो रही है, अधिकार जा रहे हैं, यह प्राप्ती हो रही है, यानि निगेटिव प्राप्ती हो रही है, उल्टा मिल रहा है हमको, अधिकार बढ़ने चाहिए, पर अधिकारों घटते जा रहे हैं घटे जा रहे हैं और संग्ठन कुछ नहीं कर सकते हैं संग्ठनों में आपस में टन टन रहती है संग्ठन रहके इसलिए उनको संग्ठन बोला जाता है तो संग्ठन की आव सकता है तो संग्ठन ही इसको कर सकता है इसलिए समड संग और जो हमारे पुराने संग है सारे लोगों ने संग को वंदन किया संग को नमामी की बुद्द स्वेम संग को नमामी करते थे और यहां भी सारे लोग अपने संग को नमामी करते हैं संग को वंदन करते हैं ऐसा कोई संग नहीं आज तक दुनिया में जो अपने लोगों के लिए सुख अपने लोगों के लिए विकास और अपने लोगों के लिए सुरक्षा लेकर नाया हो अब दुनिया के किसी भी संग को उठा लीजिए चाहे वो मुस्लिमों का संग हो चाहे वो क्रिशनों का संग हो चाहे वो सिखों का संग हो चाहे वो जाटों का संग हो और तो छोड़िये चाहे वो चीटियों का संग हो चाहे वो मधुमक्यों का संग हो चाहें वो हातियों का संग हो चाहें वो शेरों का संग हो चाहें वो घदों का संग हो चाहें वो हिरनों का संग हो चाहें वो पेडों का संग हो जितने भी संग हैं उनके अंदर विकास भी होता है उनके अंदर सुख्षा भी होती है और उनके अंदर सुख भी होता है और संग से टकराने की हिम्मत किसी की नहीं होती अगर हिरनों का संग कहीं बैठा हुआ है तो सेर बरावर से घुम कितला जाएगा पर जब तक हम नहीं करेगा जब तक संग मैंसे एकाद हिरन तूट के निकलना जाए चड़ियां भी जब संग में चलती हैं तो उससे बाज भी घबराता है क्योंकि सारी चड़ियां के चिपट गई तो बाज भी क्या कर लेगा इसलिए संग में ती ताकत होती है कि जब चार-पांच लोग इखटे चलते हैं तो दो-चार लोगों की हिम्मत नहीं होती कि उनको अबे तबे करें पर अकेले व्यक्ति को कोई कहीं कुछ भी बोल देता है इसलिए हमारे संग को तोड़ा गया इसलिए हमारे नियम तोड़े गए इसलिए हमारे संग को कमजोर किया गया और उसका परिणाम ये हुआ कि हम अलग अलग हो गए हम टुकडों में बट गए और उन टुकडों को अलग अलग खतम करना और मारना आसान हो गया और हमारी अबनती हो गई और हमारी गती कम हो गई और हम खतम होने लगे बावा साब अम्मेड कर इस बात को जानते थे बुद्ध इस बात को जानते थे बुद्ध ने तो हर चीज को करके दिखाया उन्होंने तो नाकेवल कहा बलकर जो कहा उसको करके दिखाया इसलिए उनको तथागत बोलते थे वही बात बावा साब ने भी बताई है, उनके पास समय कम था, इसलिए वो पूरा एक्सपरिमेंट करके नहीं दिखा पाए, अगर उनके पास में दो चर पास साल, दस साल और होती ही, तो आज हमारा रूप रंग कुछ और होता, सायद हमें यहां गला फाला के अपना चिलाने की, या यह सब बताने की, आप सब को निजर उती है, हमारे बच्चे और हम सब सायद मज़े कर रहे होते हैं, और हमारा संग बहुत मजबूत होता, और बहुत बड़िया काम कर रहा होता, पर अगर नहीं है, तो कोई बात नहीं, क्योंकि महापरूस तो आते हैं, पर उनकी हम ऐसा संगिक होती है, संग के हित्मे होती है, संग के अनुसार होती है, तो हमें उनकी बाते हैं मानते हुए, बिना देरी की हुए, अपने संग में देरी से आना चाहिए, संग का परचार परशार करना चाहिए, संग की बात लोगों को बताते रहना चाहिए, संग की बात ह हम जितनी जल्दी बचाएंगे संग की बाद जितना फैलाएंगे और जितना अपने लोगों को संग के वारे में याद दिलाएंगे उतनी जल्दी हम जीत जाएंगे क्योंकि हमारी जो अब तक सफलता हुई है जो अब तक हमने संग में काम किया है उस संग के अंदर हमें पहला फाइदा पहली सफलता ये मिली कि हम अपने समड सब्द को समड संग को पूरे भारत में भारत के बाहर भी लोगों तक पहुँचाने में काम्याब रहे यह हमारा पहला काम हो गया कि हमें पुराना संग याद आया और हमने सब को याद कराए और हम इसे दिन रात याद कराने में लगे हुए है दूसरी सफलता यह मिली कि समर्ण संग की जो नियम है वो दुबारा से जिंदा हो गए और वो हर एक लोगों के हाथ में समलन गंत के रूप में लगातार पहुंच रहे हैं तीसी सफलता हमें यह यह मिली कि अब संग का जो कंसेप्ट है और संग का जो तत्व है वो हम अच्छी तरह से जान गए और उस पे हम बात कर सकते हैं उस पे बहस कर सकते हैं हुम बता सकते हैं, और mouth to mouth, यानि लोगों से मिलके हम संग की सारी बातों को समझा सकते हैं, और चौथा step हमारा लगाता हुआ चल रहा है कि अब हमको काम करना है, क्योंकि विचार हमारे पास आ गया, बात आ गया, हमारे पास हम बता रहे हैं वो हमारा फेस पूरा हो गया अब सिर्फ हमको काम करना है जितनी तेजी से हम काम करेंगे और काम हमारा एक है जुड़ेंगे जीतेंगे जुड़ना है जीतना है बस संग को समझना है संग को बताना है संग को समझना है संग को बताना है जो जो लोग जुड़े हैं वो वो लोग जीते हैं जो जो लोग संग में हैं वो सारे के सारे जीते हैं यही काम हमें करना है इसलिए समर संग की आवसकता है इसलिए संग की आवसकता है और इसकी आवसकता कभी खतम नहीं होती जब बच्चा पैदा होता है तो उसको हवा चाहिए सांस लेन के लिए और जब तक वो जीता है उसको हवा चाहिए सांस लेने के लिए समढ़ संग हमारी सांस है जिस दिन ये सांस आनी बंद हो जाएगी हमारा काम खतम हो जाएगा सांस 24 घंटे चलती है वैसे ही हमको समढ़ संग में 24 घंटे काम करना है यह हमारा जीवन है यह हमारा सुख है, यह हमारा विकास है, यह हमारी सुरक्चा है, इसी के लिए जीना है, इसी के लिए मनना है, गरब से कहो, गारब से कहो, हम समण है, आवाज दो हम समण है, संगंग नमामी, संगंग नमामी, संगंग नमामी, हमारा संग, समण संग, धन्यवाद.